Good morning dear students आज मैं आप सभी को हिंदी सेकंड के लेसन फोर स्कूल की छुट्टियाँ, अनुदित कहानी का क्वेश्चन आंसर करवाऊंगी। पठन एवं लेखन कौशल, पहला है क, मौखिक प्रश्न। इसका पहला है, स्वामीनाथन ने बारांदे में खड़े होकर क्या किया? उत्तर है, स्वामीनाथन ने बरामदे में खड़े होकर पीछे हॉल पर नज़र डाली और थोड़ी बेचैनी महसूस की। सेकंड है आपका, हॉल से कैसी आवाज़ें आ रही थी? उत्तर है, हॉल लिखने की रगड़, कागज़ों की खड़खड़ाहट और गला साफ करने की आवाज़ें चुप्पी भरे हॉल से आ रही थी। थर्ड है आपका, हॉल में दोनों अध्यापक क्या कर रहे थे? उत्तर है, एक अध्यापक कुर्सी पर ऊँघ रहे थे और दूसरे अबूझ दृष्टि लिए एक सिरे से दूसरे सिरे तक टहल रहे थे। फोर है आपका, स्कूल के चपरासी का क्या नाम था? उत्तर है, स्कूल के चपरासी का नाम सिंगाराम था। अब ख प्रश्न शुरू होता है, लघु उत्तरीय प्रश्न। पहला है, मशीन की तरह कलम कौन चलाए जा रहा था? तो राजम दूसरे रोशनदान के नीचे तीसरे फार्म पर दो लड़कों के बीच बैठा था और मशीन की तरह कलम चलाए जा रहा था। सेकंड है, कुर्सी पर कौन ऊँघ रहा था? इसका उत्तर, एक अध्यापक कुर्सी पर ऊँघ रहे थे। फिर आपका है थर्ड क्वेश्चन, किसे लगा कि इतनी जल्दी बाहर नहीं आना चाहिए था? स्वामीनाथन को अचानक लगा कि उसे इतनी जल्दी बाहर नहीं आना चाहिए था। फोर क्वेश्चन है, शेर के पेट में कौन पहुंच गया? उत्तर है, एक ब्राह्मण शेर के पेट में पहुंच गया। ग है आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, राजम परीक्षा हॉल में क्या कर रहा था? उत्तर है, राजम दूसरे रोशनदान के नीचे तीसरे फार्म के दो लड़कों के बीच बैठा था और मशीन की तरह कलम चलाए जा रहा था। दूसरा प्रश्न है, छठे प्रश्न में कौन सी कहानी दी गई है थी? उत्तर है, छठे प्रश्न में ब्राह्मण और शेर की कहानी दी गई थी। कहानी कुछ इस प्रकार थी, एक ब्राह्मण तालाब के किनारे से गुजर रहा था। दूसरे किनारे से एक शेर ने आवाज़ लगाई और उसे सोने की चूड़ी देने की बात कही। ब्राह्मण ने पहले तो चूड़ी लेने से मना कर दिया था, किंतु जब शेर ने अपने को भोला भाला और सच्चा बताया तो ब्राह्मण पानी के में तैर कर उसके पास चला गया। इसके पहले कि वह सोने की चूड़ी लेने के लिए हाथ बढ़ाता और वह शेर के पेट में पहुंच गया। थर्ड है, छात्रों को पेपर देते और बाहर जाते देखकर स्वामीनाथन ने क्या किया? छात्रों को पेपर देते और बाहर जाते देखकर स्वामीनाथन ने खुश होकर जल्दी से बाहर से पेपर को मोड़ा और फ्लैप पर सुंदर मोटे अक्षरों में लिखा, तमिल डब्ल्यू एस स्वामीनाथन।
First form A section Albert Mission School Malgudi, दक्षिण भारत, एशिया। ये सारी चीज़ें लिखकर वह उत्तर पुस्तिका जमा कर परीक्षा हॉल से बाहर आ गया। फोर क्वेश्चन है, हेडमास्टर साहब ने मंच पर आकर क्या भाषण दिया? उत्तर है, हेडमास्टर साहब ने मंच में आकर भाषण दिया कि स्कूल जून की 19 तारीख तक बंद रहेगा और 20 जून को खुलेगा। सुमेलित कीजिए, घर है आपका, मैच the following. मैंने उत्तर सामने सामने लिख दिया है। अगर आपके पास बुक है तो बुक में आप निशान लगाएंगे और उसके बाद जब कॉपी में लिखते हैं तो उत्तर सामने सामने लिखेंगे। उत्तर है, राजा मशीन की तरह कलम चलाया जा रहा था, मटर अपने उत्तर दोहराया जा रहा था, अध्यापक कुर्सी पर ऊँघ रहे थे, मणि मैं आखिरी सवाल को भी उड़ा सकता था। छठा प्रश्न, ब्राह्मण और शेर की कहानी दी से क्या शिक्षा मिलती है? हेडमास्टर का है छोटा सा भाषण दिए। अब है आपका व्याकरण एवं भाषा कौशल। कहे दिए गए वाक्यों में से संज्ञा शब्द छांट कर लिखिए। पहला है, उस शेर ने आवाज़ लगाई, इसमें संज्ञा क्या है? शेर। दूसरा है, वह विद्यालय चला जाएगा, इसमें संज्ञा क्या है? विद्यालय। थर्ड है, वे मणि के साथ चले गए, मणि। फोर है, उससे स्वामीनाथन ने जवाब पूछा, संज्ञा है स्वामीनाथन। फाइव है, स्वयं मटर ने उत्तर दोहराया, इसमें क्या है? संज्ञा मटर। अब आपका है, सुनने में समान लगने वाले समान उच्चारित इन शब्दों को वाक्य में प्रयोग करते हुए अंतर स्पष्ट कीजिए। एक है पहला हॉल, तो इसमें मैंने वाक्य प्रयोग कर दिया है। वैसे आप चाहें तो अपने मन से भी कर सकते हो, लेकिन मैंने लिख दिया है। परीक्षा देने के बाद सारा स्कूल हॉल में इकट्ठा हो गया। अब है आपका हाल। हाल का अर्थ क्या है? दशा, स्थिति। मोहन के पिता का हाल ठीक नहीं है। थर्ड है आपका सुख। प्रसन्न रहने वाला व्यक्ति ही सुख से रहता है। और फिर है सूख। सूख में सूखना, पौधे पानी के बगैर सूख गए हैं। फिर है शेर, जानवर के लिए। शेर जंगल का राजा होता है। शेर, उसने शेर भर सब्जी ली, नाप तौल के लिए होता है। फोर है आपका पेट, रीता के पेट में दर्द है। और दूसरा है पेटी, श्याम के पिताजी एक पेटी लीची लाए।
बहना है पांचवा, नल से फालतू पानी बहना अच्छी बात नहीं है। अब है बहाना, उसने घर न आने का बहाना बनाया। ग है आपका वर्तनी शुद्ध कीजिए। क्या है पहला? ब्राह्मण, तो इसको मैंने ब्लू इंक से पेन से लिख दिया है ब्राह्मण, इस तरीके से लिखा जाएगा। सेकंड चिन्ह देखिए, यह किस तरीके से लिखा हुआ है। उत्तेजना डबलता हो जाएगा। कहानियों में न में छोटी की मात्रा लग जाएगी। आखिरी आखिरी लिखा है, इसमें ख में छोटी की मात्रा लगा करके आखिरी सही होगा। उम्मीद लिखा है, उम्मीद होना चाहिए। ओके बच्चों, आप सब लोग लिखकर याद करोगे। God bless you, thank you.